रोज ही दो चाय और।
दोस्तों, आपको यहाँ पर एक तस्वीर दिखाई दे रही होगी। क्या है तस्वीर में? यहाँ तो है एक पेट, क्योंकि आज हम मिलकर गाने वाले हैं कविता जिसका नाम है कहानी खिड़की वाले पेट की, story of the stomach with a window, जो कि लिखी है राजेश उत्साही ने और प्रकाशित हुई थी चकमक 1985 में। यह कविता दी गई है आपकी एनसीईआरटी की कक्षा पांचवी की पुस्तक आसपास के पाठ तीन में। तो चलिए मिलकर गाते हैं यह कविता। सुनो कहानी एक अनोखे पेट की, पेट में था छेद, कहानी छेद की। सुनो कहानी एक अनोखे पेट की, पेट में था छेद, कहानी छेद की। मार्टिन नाम का एक फौजी, भूल से पेट में लगी गोली। मार्टिन नाम का एक फौजी, भूल से पेट में लगी गोली। हुआ इलाज पर रह गया छेद, डॉक्टर के लिए बना खेल। हुआ इलाज पर रह गया छेद, डॉक्टर के लिए बना खेल। बातें जान ली उसने भेद की, सुनो कहानी एक अनोखे पेट की। जब चाहे तब उसमें झांक ले, अंदर का सारा हाल भांप ले। जब चाहे तब उसमें झांक ले, अंदर का सारा हाल भांप ले। क्या खाया क्या चबाया, क्या नहीं पचा क्या पचाया। क्या खाया क्या चबाया, क्या नहीं पचा क्या पचाया। कर सकते थे यह मीन मेख भी, सुनो कहानी एक अनोखे पेट की। चीजें जो करती थी गड़बड़, उन्हें डालकर हाथ झटपट बाहर निकाल सकते थे, बदले में नया खाना डाल सकते थे। हाँ, दाल भात और सेव भी, सुनो कहानी एक अनोखे पेट की। खिड़की जैसे छेद वाले पेट की, इसके उसके सबके पेट की। खिड़की जैसे छेद वाले पेट की, इसके उसके सबके पेट की। कहानी यह नहीं हमने गढ़ी, वर्षों पहले सच्ची थी घटी। कहानी यह हमने नहीं गढ़ी, वर्षों पहले सच्ची थी घटी। पढ़ो कहानी एक अनोखे पेट की, पेट में था छेद, कहानी छेद की। पढ़ो कहानी एक अनोखे पेट की, पेट में था छेद, कहानी छेद की। तो दोस्तों, हमने कहानी पढ़ी, कविता के रूप में जो कहानी थी खिड़की वाले पेट की, story of the stomach with a window. तो इस कहानी में एक मार्टिन नाम का जो फौजी था, उसके पेट में गोली लग गई थी और उसके पेट में गोली लगने के बाद उसका इलाज हुआ, पर पेट में रह गया था छेद।
जिसके ज़रिए डॉक्टरों ने खूब छानबीन करी। तो ये कहानी तो कुछ ऐसी थी। दोस्तों, क्या आपने भी कभी ऐसा कुछ सुना है कि कभी किसी के पेट में कोई छेद किया गया हो? क्या आपने ऑपरेशन के बारे में सुना है? जब ऑपरेशन होता है तो किस तरह से औज़ार अंदर डाले जाते होंगे? क्या तब भी पेट में छेद किया जाता होगा? और क्या ये संभव है कि हम इस तरीके से जो डॉक्टर्स हैं वो पेट की जाँच पड़ताल कर सके? सोचिए तो जरा, क्या ये कहानी सच्ची हो सकती है या नहीं? क्या पेट में छेद हो सकता है?